अर्विन जी थैंक यू सो मुझ फर बिंग पार्ट वॉड़कास्ट, मैं आप सब पूछना चाहती हूँ कि में 13 को जो इंसिडेंट्स हुए थे, उसके बारे में अगर आप पताएं कि क्या हुआ था उस दिन? मैं 13 माई को सुभा 9 बजे के करीब अर्विन किजरिवाल जी से मिलने उनके आवास पे गई थी, मुझे वहाँ पे स्टाफ ने ड्रॉइंग रूम में बिटवाया और बताया कि अर्विन जी घर पे हैं और वो मुझ से मिलने आ रहे हैं, फिर दूसरी बार एक और स्टाफ आय उसने भी मुझे यही बात बोली, और मैं वहाँ बैठी वी थी, अराम से बैठी वी थी, इतने में बिभव कुमार जो कि उनके पियस थे, वो वहाँ पे धन धनाते वे आते हैं, और वो चिलाने लगते हैं और गालियां दे रहे थे, और उन्होंने मुझे बोला कि तिरी आ क्या है, तिरी हिम्मत कैसे हुई, हमें मना कर दे, तेरे को तो हम सबक सिखाएंगे, नी चौरत, पता नहीं क्या-क्या बोल रहे थे वो, और उस समय मैं बहुत सक्पका गई, और मैंने उनको बोला भी कि भई, क्या हो गया, मतलब अर्विन जी आ रहे हैं, क्या हो क्या गया तो इतना मैंने बोला और इतने में उन्होंने हाथ छोड़ दिया, उन्होंने मुझे साथ आठ थपड, पूरी जोड से मारे, मैं सोफे पर बैठी थी, वो सामने खड़े थे, वो मारे ही जा रहे थे, मुझे बिलकुल समझ नहीं आया क्या हुआ, इतने में मैंने अपने आ वो सेंटर टेबल है, उस पे जाके टकराया, मैं नीचे गिरी और फिर उन्होंने मुझे लातों से मारना शुरू किया, और मैं चीकती रही, चिलाती रही, मैं मदद मांगती रही, और मैंने उन्हें इतनी बार बोला, कि मेरे पीरियड चल रहे हैं, मुझे छोड़ दो, आदमी नहीं माना, वो अकेला था, कमरे में? जी, उस वक्त वो अकेले थे, उस कमरे में, और जब इतना जादा मुझे वो पीट चुके थे, उसके बाद मैंने किसी तरीके से अपने आपको छुडाया, और मैं वापस सोफे पे जाके बैठी, और मैं बहुत अजिटेटेट थी, तो मैंने तुरंत 112 नंबर पे कॉल करी, मैंने पुलिस को क्राइम रिपोर्ट करा, जब मैं कॉल कर रही थी, तो उसने मुझे देखा, और उसने मुझे बोला, कि मैं तुम कुछ कर लो, हमारा कुछ नहीं बिगाड सकती, और तुमको तो मार के गढ़वा देंगे, हड जब सेक्योरिटी जो गेट पे खड़ी होती है, उनको बुला के लेकर राया, जब सेक्योरिटी अंदर आई तो मैंने उन्हें बताया, मैं बतला बहुत ज़्यादा एगिटेटी थी, और मैं उन्हें चीक चीक के बतारी थी, कि मेरे साथ क्या हुआ, मैंने बताया कि बिभ जब सेक्यादा पे बाहर पेंको, तो मैं उनको बोलती रही, उन्हें ने मेरे को समझाना शुरू करा कि नहीं बाहर निकलिए, मैंने उन्हें बताया कि मैंने 112 नंबर पे कॉल कर दिये, पुलिस को आने दो, ये क्राइम सीन है, यहां पे मेरे साथ इतनी बड़ा हाथसा हु हुआ है, मैं मेंबर ओफ पार्लिमेंट हूँ, मैं फॉर्मर डेली कमिशन फॉर विमन चेर परसन हूँ, आप रुकिये, आप पस पुलिस को आने दीजे, एक बार पुलिस आ जाए, मैं पुलिस आ जाएगी यहां पर, मैं फिर उसके बाद जाओंगी, क्योंकि मैं को यह ड एंड में मुझसे मैं बिलकुल अपना आपा खो गई, कि मैं एक तो मेर को इतनी बुरी तरीके से पीट दिया गया, उपर से वो वहां पे आकर मुझे ही बोल रहे हैं कि आप बाहर जाओ, बिभव से कोई पूछ भी नहीं रहा कि तुमने क्यों मारा, कैसे मारा, ऐसे कैसे ह हो गया, तब मैं अपना आपा कोया, और मेरे मुझसे कुछ अपशब निकले, जो बाद में हमने देख एक पस 50 सेकंड की क्लिप, डॉक्टर करके, एडिट करके, उसमें से भी काट पीट के, उसको टीवी चानल को दिया गया इनके द्वारा, और वो चलाई गई, और बाद दस मिनट की वीडियो जो मैं चीक-चीक के बता रही हूं कि मेरे को कहा मारा, कैसे मारा, मेरा हाल जो अगर देख ले कोई, तो वो बिलकुल बात क्लियर हो जाएगी, तो evidence के साथ भी So, according to what you are saying, दो वीडियो है, एक तो CCTV वीडियो है, जिसमें पूरा sequence है, जो अभी तक रिलीज नहीं हुआ, थू दूसरा जो विभव जी ने खुद वीडियो बनाया है, वो भी है, दो वीडियो सोर्से है अभी जब मैं वापस आके बैठी, जब मैं सोफे पे दुबारा आके बैठी हो, मैंने 112 नंबर कॉल करा, ये बाहर गया, ये security वालों को लेकर आया, जब security वाले वहां आए, तब वो वीडियो लेना शुरू करा है, जब मुझे मार पिटाई कर रहे थे, तो वो अखिला था कमरे म तो वो वीडियो कैसे ले सकता है, तो जब ये मार पिटाई हो रही थी, you were obviously screaming, कोई ऐसे silently तो नहीं मार खा सकता, तो जब वो आपको मार रहे थे, and it is, I mean, according to what you have said, it is quite gross, he, आपने कहा, 7-8 बारी he kicked you on the chest, stomach, pelvis, और आपके periods चल रहे थे, He dragged you, your shirt was pulled up, as per this, you were screaming for help, घर में और कोई नहीं था आपके मताबिक? मुझे बताया गया था कि अर्विंद केश्रिवाल जी घर में हैं, और वो मुझसे मिलने आने वाले हैं, और मैं बहुत जोड़-जोड़ से चीक-चीक के help मांग रही थी, लेकिन कोई मदद के लिए नहीं आया स्वाती जी आप उनके घर कई बार जा चुके हैं, क्या हर बारी आप अपॉइंट्मेंट लेके जाते थे, इस बारी शायद नहीं लेके गए, क्या उस वज़े से नराज थे, क्या हो सकता था उस दिन? मैं अपॉइंट्मेंट लेके तो हार्डली कभी गई हूँ, जब-जब मैं घर गई हूँ, तब तो मैंने कभी भी अपॉइंट्मेंट लिया, हाँ जरूर है कि अगर ऑफिस जाते हैं उनके, क्योंकि उनकी मीटिंग्स लगी भी होती हैं, और बहुत एक प्रोटोकॉल होत तो मैं यह जानना चाहती हूँ, कि अगर मैं ट्रेसपास कर रही थी, तो फिर तो गेट पही रोकते थे, फिर अंदर से, अंदर तक मैं पहली बात कैसे चली गई, और दूसरी बात जो यह कहना चाहरे हैं, कि मेरे पास कोई जी अपॉइंट्मेंट ही नही था, तो मैं तो ह बार चले जो मैं बार चली जाती, मतलब आप अपॉइंट्मेंट लेके नहीं आएगा कोई, तो आप उसको पीट तो गे, और वो भी उस इंसान को जो आज तक कभी आपके घर में अपॉइंट्मेंट लेके आया ही नहीं, मैं तो बीस साल से जानती हूँ, वो हमारे घर आत कि कुई बाहर इना निकले कम्रे से जी वही अजीब बात है और मैं बहुत जोर जोर से ची करी थी चिला रही थी सच तो यह कि कोई मदद के लिए नहीं आया पुलिस सब इस पारे में इंवस्टिकेट कर रही है कि क्या हुआ क्यों हुआ और किस के इंस्ट्रक्षिंस पर मैं पीटी गई हूँ, ये सारी चीजों पर अभी investigation चल रहा है और दिल्ली पुलिस के साथ मैं पूरी तरीके से cooperate कर रही हूँ, तो इस वक्त अब इस से जादा मैं क्या बोलूँ, because it's a matter of investigation. आप कह रही हैं किसी के instructions पर याने कि खुद बखुद बिभव में इतना इतनी जुरत नहीं होगी कि वो खुद पीटे, is that what you're saying? मैं ये नहीं कह रही, मैं ये कह रही हूँ कि मेरे साथ बहुत बुरी तरीके से मार पिटाई हुई है अब बहुत सारे सवाल उठते हैं वो जो सवाल है कि कैसे पिटी, क्यों पिटी बिभव ने अकेले मारा क्या किसी के इंस्ट्रक्शन्स पे मारा ये सारी चीज़ें अब matter of investigation हैं दिल्ली पुलिस के साथ मैं पूरी तरीके से कॉपरेट कर रही हूँ हाँ मैं ये भी है लेकिन मैं किसी को clean shit नहीं दे रही क्योंकि fact ये है कि मैं drawing room में थी अर्विन जी घर पे थे और मुझे बहुत बुरी तरीके से पीटा गया मैं चीक रही थी, चिला रही थी पर कोई आया नहीं ये भी fact है कि आज तक इतना सब कुछ हो जाने के बावजूद मेरे पास अर्विन जी का कोई call नहीं आया और वो मुझे से अभी तक नहीं मिले ये भी fact है कि इस पूरे प्रकरण में अर्विन जी उस आरूपी को पूरी तरीके से बचाते हुए दिख रहे है वो उसको लेके लखनाव घूम रहे है वो उसके लिए प्रोटेस्ट पे, सड़क पे उतरे इतना तो उन्होंने मनीश जी जब अरेस्ट हुए थे उनके लिए भी नहीं करा तो ये जो चल रहा है और पूरी तरीके से पूरी पार्टी में हर इंसान को इंस्ट्रक्शन दिये गए है कि मेरा क्यारेक्टर असासिनेट करो मेरे विक्टिम शेमिंग करो मुझे मतलब बुरी तरीके से टॉर्चर करो तो ये मुझे जो दिखरा है इसको लेकर मैं किसी को भी क्लीन चट नहीं दे रही बट डेफिनेटली आ वाट देली पूलिस उसको सामने आना चाहिए क्या ऐसे हो सकता है कि ये वो घर इतना बड़ा है कि आप ड्रॉइंग रूम में आपको मारा जा रहा है और बाकी जो कमरे हैं अगर कोई उन कमरों में है तो उनको सुनाई नहीं दे रहा ऐसे हो सकता है क्योंकि आप जानती हैं आप गई हुई है उस घर में तो उस घर में जब मैं गई थी तो पहले मैं डाइनिंग रूम के बाहर गेट तक गई थी डाइनिंग रूम का गेट हमेशा खुला रहता है तो मैं वहीं पे थी ड्रॉइंग रूम और डाइनिंग रूम बिलकुल आसपास है तो जो वो गेट खुला वा था और मैं उस कमरे में ड्राइंग रूम में पिट रही थी तो अब ये दिल्ली पुलिस बताईगी कि मैं जब इतनी जोड से चीक चिला रही थी तो वहाँ पे जो लोग थे वो क्यों नहीं आए या उन तक आवाज नहीं गई मतलब बहुत अजीब बात है और एक बात पताईए कि अगर आवाज नहीं गई तो जब मुझे पुलिस से बाहर निकाला जा रहा है I'm a member of parliament, I'm the former chairperson of the Delhi Commission for Women and on top of it, मैं 2006 से इन लोगों के साथ काम कर रही हूं तो अकर मुझे बाहर निकाला जा रहा है तो तब तो कोई आता तो तब भी कोई नहीं आया How long have you known Bhibhav ji? I know him since 2006 only Since 2006? क्या वो बहुत करीबी रिष्टा है उनका Arvind jiay के साथ? हाँ, starting में नहीं था लेकिन अब Arvind Kijhriwal ji के सबसे बड़े राजदार और सबसे करीबी आदमी इस वक्त बिभव कुमार है वो कोई मामूली P.A. नहीं है अगर आप उनका घर देखें तो उनका घर इतना आलिशान उनको घर दिया गया है इतना तो किसी मंतरी को भी दिल्ली में नहीं घर मिलावा है तो वो एक बहुत रसूकतार और बहुत पावरफुल आदमी है इस वक्त इस पूरी पार्टी में और पूरी पार्टी उनसे डरती है और उनके ओपर असॉल्ट का केस पहले भी हो रखा है तो ये सब बाते हैं और डरती हैं क्यों डरते हैं लोग? लोग ढड़ते हैं उनका जो मतलब ऐसा एक पूरी पार्टी में मेसेज है कि अगर बिभाव नराज हो गया आप से तो फिर आप खतम हो पार्टी में इस पार्टी में पहले भी वाइलेंस के इंसिदेंस हो चुके हैं रफश ट्रीटमेंट कुछ लोग openly कहते हैं कुछ लोग कहते हैं कि दबे पाउं चलना पड़ता है अर्विन जी के आस पास Is it a culture of violence which has been promoted right from the top कि आप क्या समानेंगे? देखिए एक पार प्रशांत भूशन जी और शांती भूशन जी को भी इसी तरीके से एक mob के द्वारा धक्के मारके निकलवाया गया था हम सब ने देखा था कि अभी कुछ दिन पहले एक चीफ सेक्रेटरी को भी drawing room में ही पीटने का एक बहुत गंभीर आरोप लगा था और तीसरा मेरे साथ ये incident हुआ है अभी तक मुझे कभी ऐसा लगा नहीं लेकिन जब मेरे साथ खुद हो गया है और मैं इतनी बुरी तरीके से पीटी गई हूँ तो अब मेरे पास क्या बोलने को बचा है fact तो यह है कि मेरे को बहुत बुरी तरीके से मारा है और अगर शायद इतना नहीं मारते तो मैं शायद वो कॉल क्यों करती मतलब what is my motive I'm going to run the video आपको नहीं देखना हो तो आप नहीं देखें पर अपने viewers के लिए I'm going to run it you don't need to look at it उसमें जो वीडियो में जो दिखता है it is not very clear about the room there's a shaky video जो release हुआ है अभी तक sources नहीं पता it was leaked to the media तो हम भी नहीं कह सकते ये किस ने release किया but it's obvious कि अगर CM के घर के अंदर का video है तो somebody close to the CM or close to the security personnel have released this video अब इस video में जो हुआ है after this you make a call to the police पहले आप कहते है CM और बिभव ने पिटवाया Ma'am, 8 second so ये जो video है ये जब मैं पिट चुकी थी मैंने 112 के उपर call कर दी थी उसके बाद जब बिभव ने ये देखा कि ये 112 की call हो गई है उसके बाद वो भाग कर गया security वालों को gate से लेकर आया और जैसे ही security वाले घुसे हैं उसके बाद इसने video बनानी शुरू करी है पर Ma'am, वो जो video है वो कम से कम 8 से 10 मिनट की video है जिसमें मैं security वालों को चीक चिला के बता रही हूं चीक चीक के बोल रही हूं लेकिन security वाले क्योंकि वो तो विभाफ ने उनको बोल दिया था कि इसको ठाके फेंक दो तो वो तो सुनी नहीं रहे थे मेरी बात end में जब मैं बिलकुल अपना आपा को चुकी थी मुझे दिख रहा था कि वो मुस्कुरा के वीडियो बना रहा है फिर भी मैं अपना आपा को चुकी थी तब मैंने जब अपशब्द बोले तो बस वो जो पूरा एक छोटा सा पोर्शन है बस उसको मीडिया में selectively leak किया हाँ दो चीज़ है एक तो आपका अपशब्द और दूसरा आपका फो जो आपने पुलीस को बताया जो अपशब्द वाली बात है दो वीडियो जे एक तो अपशब्द वाली और दूसरा जो आप चल के जा रही है जो आप चल के जा रही है उसमें जो आम आदमी पार्टी के कुछ लोग है वो उन्होंने प्रेस को बताया कि वो तो she's walking out normally वो ना तो उनके कपडे फटे हुए है क्योंकि आपने का था आपका shirt उपर किया था and she's not limping क्योंकि आपने का था you were kicked तो वो limping नहीं है पर एक women there are two women in the video जो आपको escort करके बाहर लेके जाते हैं and आप point कर नहीं है towards somebody and there are two-three men who are standing around you and they are also just watching you तो वो कह रहे हैं कि अगर आपको इतनी बुरी तरह पीटा जाता again I'm very sorry I'm raising these issues because जो violence victims होते हैं it is very disturbing to see those visuals and to relive that incident so I'm extremely apologetic मैं आप से पूछ रही हूं but just so that this can be sorted out कि जब आप you have worked with several victims of violence इसलिए मैं आप से पूछ रही हूं क्या can somebody walk like this normally after being beaten so brutally Ma'am सबसे पहले मैं previous question पे एक clarification और देना जाहूंगी मैं जब अब शब्द बोल रही थी वो ही portion उन्हाने cut करके release करा है मैं सिर्फ यह जानना चाहती हूं कि विभव खुदी बैठके वीडियो बना रहे थे तो वो पूरी की पूरी वीडियो का है पुलिस ने मीडिया को यह information दी है कि जो इनके phone हैं यह format कर चुके हैं और वो वीडियो का अभी तक source भी पता नहीं चल रहा तो सिर्फ मेरा यह सवाल है कि अगर जो इनसान सही है और सामने वाला कुछ गलत कर रहा है और तुमारे पास इतनी important वीडियो भी है तो तुम उसको original पुलिस को क्यों नहीं दोगे अपने आपको बचाने के लिए तो एक मेरा यह सवाल है दूसरा आपने जो मुझसे बोला मैम मैंने दिल्ली महिला आयोग में 1,70,000 से ज्यादा केसिस में सुनवाई करवाई है 60,000 सेक्शुल असॉल्ट सर्वाईवर्स की हम लोगों ने काउंसलिंग करिया है 2,00,000 कोर्ट केसिस से ज्यादा में हमने हीरिंग्स करवाई है जब कोर्ट में हीरिंग्स हो रही थी सेक्शुल असॉल्ट सर्वाईवर्स की तो हम वहाँ पे हमारे लॉयर्स वहाँ पे खड़े थे उनकी मदद कर रहे थे अपने पूरे 9 साल के कारेकाल में मैं हजारों सर्वाईवर्स से मिली हूँ और हर तरीके के सर्वाईवर्स से मिली हूँ डोमेस्टिक वाईलिंस, सेक्शुल असॉल्ट हम लोगों ने धाई हजार से ज़ादा तो rescue operations करें जिन में से बहुत सारे operations मैंने lead करें और उन लड़कियों को sex traffickers के भी चुंगल से हम लोग निकाल के भाड़ लेकर आएं तो मेरा इतना काम है पर मैं जब भी किसी भी survivor से मिली एक चीज हर survivor के लिए common होती है जब वो अपनी आवाज उठाती है तो उसकी आवाज कोई नहीं सुनता पूरा समाज उसकी तरफ देखकर उंगली उठाता है कि सरूर इसी ने कुछ कलत करा होगा तो ये मेरी कहानी नहीं है ये पूरे देश में हर लड़की जो अपनी आवाज उठा देती है उसकी कहानी है मैं निर्भया की मम्मी से मिली थी और उन्हाने एक बात बुली थी जो मैं जिन्दिकी में कभी नहीं पूला सकती उन्हाने मुझे ये बूला था कि कभी-कभी मुझे ऐसा लगता है कि अच्छा हुआ मेरी बेटी अब दुनिया में नहीं है क्योंकि जो इस देश में न्याय पानी की जिल्लत है न कम से कम वो तो उसको नहीं देखनी पड़ रही निर्भया से भी पूछा गया था कि तुम बस में क्यों गई? आटो में क्यों नहीं गई? रात में क्यों गई? दिन में क्यों नहीं गई? वो लड़का कौन था? तो इस तरीके की जो victim shaming है ये हर लड़की के साथ होती है ये कोई नई बात नहीं है अब जो उनके सवाल है वो ये कहते हैं कि CCTV footage में तो देखो कैसे चल रही है? सीधी चल रही है? वो जो edited video है उसमें तो देखो, अराम से बैठी है तो मुझे एक बात बताईए जब आपके साथ मार पिटाई होती है तो आपका first reaction क्या होता है? You are very agitated Obviously there is pain but there is agitation which takes you over There is a very high adrenaline also running through your body आपको अगर कोई गोली भी मार दे तब भी आप उठके भागते हो क्योंकि आपको अपने आपको बचाना भी है और आपको न्याई भी पाना है तो ये कहना कि देखे इस CCTV फुटेज में ये ऐसे चल रही है पहली बात तो जहां तक दिल्ली पुलिस ने जो मीडिया में से बाचीत हुई है उसमें तो मीडिया में ये चल रही है कि CCTV फुटेज तो अभी दिल्ली पुलिस के पास ही नहीं पहुँचे तो क्या ये CCTV फुटेज बिल्कुल करेक्ट है क्या ये डॉक्टर्ड है and on top of it मैं अभी चल रही हूँ और चार दिन बाद मैं लिंप कर रही हूँ तो किसी को भी जिसको भी चोट लगी होगी उसको ये समझ आएगा कि जब चोट गरम गरम होती है उसमें इंसान दौड भी जाता है अरे फ्रैक्चर भी हो जाता है तब भी इंसान दौड जाता है और जब वो चोट सेटल करती है और जब आप एक्चली रिलाइस करते हो कि आपके साथ क्या हो गया मतलब तब जाके वो दर्द उभर के आते हैं तो ये कहना कि वो तेज चल रही थी फिर बाद में वो देखो लिंप कर रही है मुझे लगता है इससे बुरी विक्टिम शेमिंग क्या हो सकती है दुख इस वात का है कि दिल्ली की महिला मंतरी ये कहती है कि देखो इसके तो कपड़े नहीं फटे देखो इसके तो सर नहीं फूटा तो बस अब इसी की कसर रह गई थी वो भी करवा देते and on top of it मैंने कब F.I.R. में कह दिया कि मेरे कपड़े फट गए मैंने कब F.I.R. में कहा कि मेरा सर फट गया जी मैं खूनम खून हो गई exactly जो मेरे साथ हुआ है word to word बिल्कुल मैंने वही लिखा है मैंने ना आगे लिखा ना पीछे लिखा और मैं अगर गलत हूँ मेरा मैं बिल्कुल तैयार हूँ मेरा polygraph test मैं चाहती हूँ कि police करे उससे सब clear हो जाएगा मैं बिल्कुल चाहती हूँ कि police मेरा polygraph test कर ले क्योंकि मैं इस आरोप के साथ कैसे जिन्दा रहूँ जिस लड़की ने हमेशा और लड़कियों को हिम्मत दी लडने के लिए आज उसी को तुमने पूरी दुनिया के सामने ऐसे दिखाया कि ये तो जूटे आरोप लगाती है तो मैं इसके साथ कैसे जिन्दा रहूं ये तो पूरे विमन्स मुव्मेंट के कॉज के लिए बहुत बड़ा धक्का है So I am willing to do anything to tell that it is actually the truth When you made the call to the police, तो उस वक्त दो तीन अलग अलग बयान थे CM और विभव ने पिटवाया, CM ने विभव से पिटवाया, विभव ने अकेले पीटा Have you given a clean sheet to Arvind Kejriwal की, उन्होंने कुछ नहीं किया, उन्होंने, विभव ने अपने आप किया है Who did what? देखे मैं किसी को भी clean sheet नहीं दे रही सचाई तो ये है कि मेरे को Arvind Kejriwal जी के drawing room में बहुत बुरी तरीके से लातों और घूसों और थपड़ों से मारा गया है और ये बात MLC में भी निकल कर आई है MLC just for viewers, medical legal case, हाँ जी तो इतनी मेरे को मतलब 4 दिन बाद मेरी MLC हुई उसमें भी मेरी injuries निकल कर आई है तो ऐसी situation में जब मुझे इतनी बुरी तरीके से पीटा जा रहा है और मैं चीख चिला के मदद के लिए मांग कर रही हूं और मैं drawing room में ही हूँ और घर में और भी लोग हैं और कोई मेरे को बचाने नहीं आया तो मैं कैसे किसी को clean shit दे सकती हूँ Number one Number two जब जैसे ही मैंने complaint file करी पूरी की पूरी party को मेरे खिलाफ उतारा गया बार बार मेरा character assassination करा गया बार बार मेरा victim shaming करी गई edited videos जो आप कहते हैं जी source ही नहीं है उनको media में leak करा गया CCTV footage बता रहे हैं कि गायब करे गए वो चो आरोपी है उसको दुबारा crime scene पे बुलाया गया और फिर वो tamper करेगा evidence और या नहीं करेगा Why are you saying बुलाया गया? क्या वो खुद नहीं जा सकता था? वो कैसे जा सकता है अगर कोई उसको अंदर ना आने दे तो यह CM house की बात कर रहे हैं और यह भी पता है कि दो महीने पहले उसका he's no longer the PS तो ऐसी थोड़ी ना आप चाके देख लीजे कोई भी जाके देख लीजे क्या CM house में कोई भी ऐसी गुष सकता है मैं भी अंदर तक अगर ड्राइंग रूम तक गई तो मेरे को एंट्री दी तभी तो मैं अंदर गई नहीं तो मुझे गेट पी रोग देते हैं मैं गेट से चली जाती पर आपके बयान अलग-अलग क्यों थे कि CM ने पिटवाया you know the three things that you said CM और विभव ने पिटवाया विभव से पिटवाया गया विभव ने अकेले पीटा so जो first two calls है पहली बात तो मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं जब 112 नंबर पर कॉल कर रही थी वो वहीं खड़ा था मैं बहुत एजिटेशन और डर में थी कि मेरा फोन खीचेगा और मुझे फिर पीटेगा तो उसमें मैंने उस समय बहुत एजिटेशन में और बहुत डर में and I was already in pain and trauma तो मैंने दो बातें बोली है मुझे नहीं पता कि वो एक बोली है दो बोली है मैं उसको लेके I am not very sure क्योंकि मुझे ऐसा लगा वो ही मेरे को लगता है मेरे को ऐसा लगा कि शाएद एक कॉल मेरी लगी नहीं मैंने इसले दुबारा बोला but उस समय मैंने यही बोलने की कोशिश की कि Arvind जी ने बिभाव से मुझे पिटवाया क्योंकि उस समय मुझे यही उस वक्त I felt that but at the end of the day today I have filed a proper complaint and उसके उपर investigation अभी चल रही है और मैं अब इस पारे में कि मेरे को किसने पिटवाया क्यों पिटवाया कब पिटवाया मैं अब इसके बारे में बात नहीं करूंगी because there is an investigation that is ongoing and I would like to participate in it but what was the delay you know आप अपने घर गए और उसके बाद I mean you've worked with so many victims you know this that sometimes immediately नहीं complaint होता you feel alone or whatever the reason it took a lot of persuasion for you for people to get you to come out and speak about it what was that trigger कि आप बोले नहीं and what was the trigger जब आप बोले वो डिले क्यों हुआ जी मैं अर्विन जी के घर से निकल कर जब पुलिस टेशन पहुची civil lines पुलिस टेशन तो वहाँ पे ऐसे चो के सामने मैं बहुत बुरी तरीके से रो रही थी मैं फूट फूट के रो रही थी और मैंने उन्हें सब बताया कि मेरे साथ क्या क्या हुआ पर उसी वक्त एक तो जो पेन और ट्रॉमा है वो सिंकिन कर रहा था उसी वक्त मेरे पास मीडिया के बहुत सारे कॉल्स आने लग गए जैसी मैंने मीडिया के कॉल्स देखे मैं घबरा गई क्योंकि मुझे इस बात की डर लगा की इलेक्शन का टाइम है and I don't want to politicize what happened to me so at that moment I decided that I will leave तो मैं घर गई उसके बाद पार्टी के वरिष्ट नेता मेरे घर आए मुझे बोला गया की पार्टी इसके ओपर action लेगी सक्त से सक्त action लेगी क्योंकि उन्होंने मेरी हालत देखी they came inside your house yes they did कितने लोग आये थे थे कुछ लोग उस ताइम वो they had sympathy with you they had because अगर आप देखें तो Sanjay Singh जी आये थे मेरे घर पे उन्होंने मेरा हाल देखा उन्होंने देखा कि जो लड़की एक fighter है हमेशा आज वो एक victim बन गई उन्होंने वो सब कुछ देखा मैं रो रही थी मैं pain में थी और मैं बार बार सब को बता रही थी कि मेरे साथ क्या हुआ उन्होंने मेरा हाल देखकर वो अर्विन शी के घर पे भी गए उन्होंने बिभव से भी बातचीत करी ऐसा उन्होंने मुझे बताया और उसके बाद सब कुछ देखकर अगले दिन उन्होंने एक press conference भी करी जिसमें उन्होंने ये बात मानी कि स्वाती इस देश में महिलाओं के लिए एक बहुत मुखर आवाज है और उसके साथ बहुत जादा मारपीट हुई मत कीजिए हम एक्षिन लेंगे पर अगले ही दिन हमने देखा कि किस तरीके से बिभव कुमार लकनव में इन लोगों के साथ दिखे मैं जब उस तिन जिस दिन मैंने कंप्लेंट करी मैं जब उठी तो मैंने मेरे माइंड में सबसे पहले ये थौट आया कि मैंने इतनी हजारों लड़कियों को लाखों लड़कियों को जब वो मेरे पास आती थी और इतने गिनोने क्राइम्स के साथ मेरे पास आती थी मैंने उन्हें हमेशा हिम्मत बदाई और मैंने हुने हमेशा ये बोला कि चाहिए कुछ हो जाए, चाहिए पूरी दुनिया तुमारे खिलाफ हो जाए, तुम लड़ो और चाहिए अकेले लड़ना पड़े तुम लड़ो, तो मुझे जब मैं उठी, तो मुझे एक इतनी इतनी ग्लानी की फीलिंग हुई कि मैंने इतनी महिलाओं के को हिम्मत दी, और उन्होंने इतनी बड़ी-बड़ी लड़ाईया, मेरे कहने पे लड़ी, और मैं क्यों नहीं कंप्लेंट फाइल कर रही, I have to file a formal complaint, because it is a criminal case, ये कोई ऐसा केस नहीं है, जिसको अपार्टी can brush it off under the carpet, तो इसलिए मैंने उस तिन complaint फाइल करी, और मेरे अंदर ये थौट बार बार आ रहा था, कि जो आदमी इतनी हिम्मत दिखा सकता है, कि वो CM के ड्रॉइंग रूम में, Member of Parliament को, Former Chairperson of Delhi Commission for Women को इतनी बुरी तरीके से पीट दे, तो वो एक आम महिला के साथ क्या करेगा, Those thoughts came into my mind and by then I had gathered enough strength and मैंने ये decide कि मैं fight करूँगी और मैं complaint करूँगी, मुझे बोला गया था, कि अगर तुमने ये complaint फाइल कर दी, तो पूरी party तुम्हें अकेला कर देगी, मुझे बोला गया था, कि पूरी party तुमको BJP का एजन्ट बना देगी, मुझे बोला गया था, कि कोई मेरे साथ नी खड़ा होगा, फिर भी मैंने ये नी सोचा कि मेरा क्या होगा, मेरे करियर का क्या होगा, मेरे साथ ये लोग क्या करेंगे मैंने सिर्फ ये सोचा कि जो चीज मैंने सारी महिलाओं को बोली है कि आप हमेशा सच के साथ खड़े हो आप सची सची कंप्लेंट करो लेकिन आपके साथ अगर कुछ गलात हुआ है तो आप जरूर लड़ो तो आज मैं खुद कैसे नहीं लड़ सकती so there was only one thought in my mind and that is why I filed a formal complaint and जो उन लोगों ने मुझे डराया था और जो उन लोगों ने मुझे बोला था वो actually सच निकला क्योंकि जैसे ही मेरी complaint हुई उसके बाद all hell has broken loose in my life in what way पूरी पार्टी को मेरे खिलाफ उतारा गया है हर दिन press conferences होती है हर दिन ये बोला जाता है कि मैं BJP की agent हूँ मुझे एक बात बताईए मैं 9 साल से तो public life में हूँ उससे पहले मैं 2006 से काम कर रही हूँ लेकिन मैं back end पे काम करती थी मैं 2015 से तो सब के सामने काम कर रही हूँ मैंने कितने बड़े बड़े मुद्दे इस देश में बिना डरे उठाए है हर पार्टी जहां पे मुझे गलत लगा मैंने उसके खिलाफ action लिया है तो मैं आज BJP की agent बन गई जिस दिन तक मैंने complaint नी फाइल करी उस दिन तक मैं लीडी सिंगम थी मैं इस देश की सबसे महिलाओं में सबसे मुखर आवाज थी और जैसे ही मैंने एक ऐसे आदमी के खिलाफ complaint फाइल करी जो पार्टी में बहुत ज़्यादा रसूख रखता है जो सबका चहेता है उस आदमी के खिलाफ जैसे ही मैंने complaint फाइल करी तो मैं बीजेपी की एजेंट बन गई ये बोला जा रहा है कि बीजेपी ने मेरे को डराया कि मेरे खिलाफ जो केस है उसमें वो पता नहीं क्या कर देंगे ऐसा तो महिला मंतरी बोल रही है आतिशी और आप ये देखिए कि वो केस क्या है वो 2016 में मेरे खिलाफ केस फाइल किया गया है बिलकुल फरजी केस है कईस में कोई मेरिट नहीं है उसके बाद 2017 में चार्टशीट भी हो गई है मैं कभी उस केस में अरेस्ट भी नहीं हुई और मैं अरेस्ट हो भी नहीं सकती क्योंकि चार्टशीट फाइल हो चुकी है उस केस के हो जाने के बाद दो बार और मुझे टेन्योर दिल्ली महिला आयोका दिया गया CM साहब द्वारा भी और LG साहब द्वारा भी तो ये बात तो बिल्कुल clear है कि वो बिल्कुल फ़रजी केस है देड़ साल पहले high court ने उस case में stay लगाया है और वो stay में high court ने ये बात मानी है कि जब कोई पैसे का लेन देनी ही नहीं हुआ तो काहें का corruption तो जिस case में already high court stay दे चुका है उस case की वज़े से मैं डर जाओंगी मुझे लगता है पूरे देश को ये बात याद होगी कि जब पिछली बार पिछले साल मैं मनीपुर गई थी वहाँ पे बिलकुल वार जोन जैसे हालात थे मैं जब वहाँ पहुँची गोली बारी इधर उधर सब जगा चल रही थी अकेली अपनी एक साथी अदिली महिला आयो की मेंबर वंदना सिंग के साथ मैं वहाँ पहुची थी जब हम वहाँ पहुचे एक फॉर्टी सेवन लेके लोग गोम रहे थे गोलियां चल रही थी बिना सिक्योरिटी के बिना बुलेट प्रूफ जैकेट के बिना बुलेट प्रूफ गाड़ी के वहाँ पर तब तक चीफ मिनिस्टर भी नहीं पाँच पाय थे मैं हम लोग अकेले गए तो जो लड़की मरने से नहीं डरती वो एक फरजी केस से डर जाएगी किस तरीके के बाते की जारी है मेरे नौ साल के कारे काल में कितनी बार डेथ थ्रेट मिले कितनी बार रेप थ्रेट मिले मेरे को सिक्यॉरिटी भी नहीं मेरे पास पर फिर भी मैं लड़ती रही अकेले लड़ती रही और मैं डर जाओंगी Was Arvind Kejriwal with you in the sense that he supported you जब आप ऐसे लड़ती थी do you feel let down your friends in the party but a person with whom you have worked for almost two decades do you feel that let down by him 2006 में मैंने अपनी engineering खतम करी थी और मैं देश के लिए कुछ करना चाहती थी मैं लोगों की सेवा करना चाहती थी मैं अर्विन Kejriwal जी से मिली और 2006 से उनके साथ काम कर रही हूं साथ साल तक मैं जुगियों में रही हूं और मैं जुगी में ही रहती थी मैंने अपना घर भी छोड़ दिया था और मैं जहां रहती थी वहाँ पे मैंने सुचना के अधिकार पे लड़ाई लड़ी राशन की लड़ाई लड़ी महिलाओं के लिए लड़ाई लड़ी और जब India Against Corruption का movement हुआ तो उस पूरे movement में बहुत बड़े बड़े लोग जुड़े एक 23 member की core committee बनाई गई और उस core committee की youngest member मैं थी पूरा back end movement का मैं सम्हालती थी कभी सामने भी नहीं आई हमेशा पीछे से मैंने काम करा मैंने बहुत तीखे सवाल पूछे और मैंने काम करा मैं ये संघर्ष के साथ आज मैं जहां पे हूँ वो बनी पर आज मैं बहुत आहत हूँ और मैं बहुत दुखी हूँ जिन लोगों के साथ मैंने इतने साल काम किया उन्होंने जब मेरे को पूरी तरीके से पीटा गया तो मेरा साथ नहीं दिया मुझे अखेला कर दिया आज मैं पूरी तरीके से अखेली हूं मेरे साथ कोई नहीं है क्योंकि बीस साल से मैं जिस पार्टी में काम कर रही हूं वही पार्टी में मेरे दोस्त भी है मेरे एक एक दोस्त को कॉल करके धमकाया जा रहा है कि अगर उसके साथ दिग गए अगर उसके साथ कोई उसके फेवर में ट्वीट तक कर दिया तो तुमको छोड़ेंगे नहीं तो मैं पार्टी से निकाल दिया जाएगा तो पूरी तरीके से अखेला कर दिया मुझे और मेरे परिवार को इतने रिस्क पे डाला यहां तक हुआ कि मेरे जो मेरे पास कोई गाड़ी नहीं है लेकिन मेरे जो रेलेटिव जिनके साथ रह रही हूं उनके पास गाड़ी आए तो उनकी गाड़ी से मैं अलग अलग जगाओं पे गई अभी 164 स्टेट्मेंट कराने तो उनकी गाड़ीों के डीटेल्स भी फ्लैश करे गए हद कर दी मेरे सारे दोस्तों को कॉल कर कर के बोला जा रहा है इसकी कोई परसनल वीडियो दो इसकी कोई परसनल फोटो दो डांस करते वे वीडियो दो कुछ भी दो, कुछ भी निकालो यूएस गई थी तो यूएस में जहां पे आम आदमी पार्टी वॉलिंटियर्स के साथ रुकी उनको फोर्स करकर के प्रेशराइज करा जा रहा है कि कोई तो वीडियो निकाल के दो, कुछ तो दो तो पूरी के पूरी मशीनरी को और एक पूरे के पूरे ट्रोल मेकनिजम को मेरे उपर छोड़ दिया गया है तो मैं इस वक्त बहुत ज़्यादा आहत हूँ और मैं बहुत दुखी हूँ कि मैं आज इतनी लड़ाई लड़कर भी क्योंकि मैं सत्ता के सामने नहीं चुकी क्योंकि मैं ऐसी नहीं हूँ कि मुझे पावर और बाकी चीजों से चुप कर आया जा सके मैं सिर्फ अपने सच के लिए लड़ी तो आज मेरी ये हालत कर दी गई है कि मैं बस अखेली हूँ मेरे साथ कोई नहीं है अब आम आदमी पार्टी के बहुत से वॉलंटियर जो है अमेरिका में हैं वो बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि शायद इसमें विभव जी नोज़ विभव जी and he knows too much about the funding which has come in from different parts of the world and that is what makes him so powerful and so imperative to have next to him इसलिए शायद के जिवाल जी विभव के अगेंस्ट कुछ नहीं कहेंगे जाय जो मर्जी विभव ने किया हो क्या ये हो सकता है इसमें तो कोई शक नहीं है कि विभव उनका बहुत राजदार है और जो भी है सब विभव को पता होता है इसमें तो कोई शक की बात नहीं है क्या हुआ क्यों हुआ किसलिए वो उनको बचा रहे है ये तो अब investigation का matter है जिस तरीके के मेरी victim shaming और character assassination करा जा रहा है और जिस तरीके से मुझे बार-बार intimidate कराया जा रहा है मेरे हिसाब से ये किसी को भी शोभानी देता मैं ये भी बोलना चाहूंगी क्योंकि मैंने देखा कि कैसे एक male mantri सौरभ भारदवाज उन्होंने एक tweet को retweet करा tweet party के बहुत एक one of the important handles से tweet करवाया गया जिसमें ये लिखा था कि देखिए मेरी photo दिखाई गई कि देखिए इसकी shirt में button नहीं है तो जो male mantri है वो ये कहते हैं कि हम तो यही कह रहे हैं देखिए नहीं है यही तो इसी तरीके से तो contradictions है जो case खतम हो जाएगा कि case जूटा है मैं यह जानना चाती हूँ कि एक पुरुष मंत्री को क्या यह शुबा देता है क्योंकि जब उन्हाने यह करा तो सब ने zoom करके देखा मेरे chest को कि यहाँ पे button है या नहीं क्या यह शुबा देता है मतलब मंत्री बैठकर अब औरतों के button है या नहीं इसके उपर बातचीत करेंगे और उनको भी बता दूँ और सबको बता दूँ कि जो मेरे कपड़े थे वो पुलिस के पास है investigation हो रही है उसमें button थे भी और वो button खुले भी थे मैं यह समझ नहीं पारी कि इस तरीके से क्यों बिभव के support में पूरी की पूरी party है यह वही party है जो मेरी party है यह वही party है जो हमारे खून और पसीने से बनीवी party है हम 2012 में निर्भया के लिए सडकों पे उतरे थे मैंने खुद लाठी खाई है बहुत बुरी तरीके से मेरे सथ लाठी चार्ज हुआ था वो party आज बिभव कुमार को बचाने के लिए अर्विन केजरिवाल जी के साथ सडक पे उतरती है महिला नेता सडक पे उतरते है तो मेरे बहुत सारे सवाल है और मैं इस वक्त बहुत आहत हूँ मैं बहुत अकेली हूँ और मुझे धमकाया गया था कि तुम्हें खतम कर देंगे पर मैं इतना बता दूँ कि मैं खतम नहीं हूँगी मैं सच बोल रही हूँ और मुझे ऐसा लगता है कि सच में बहुत शक्ती है और अंत तक लड़ूँगी एक पॉलिटिशन ने ये भी कहा है कि आप पे प्रेशर दल रहा है एक चीफ मिनिस्टर है उन्होंने कहा है कि आप पे प्रेशर दल रहा है कि किसी तरह आप कॉम्परमाइस करें ये कई बार होता है विक्टिम्स के साथ जब वो बोल जाते हैं तो there is pressure from either from the person who has done the crime or else family members या कि आप कॉम्परमाइस करो क्योंकि it is extremely difficult to fight this you know it too तो क्या आप कॉम्परमाइस करने के लिए आप तयार होंगे या आपको justice चाहिए मैम ये जो मेरी ट्रोलिंग कराई जारी है जो victim shaming कराई जारी है जो रोज रोज press conferences करी जारी है वो मेरा character assassination करने के लिए करी जारी है और वो इसलिए किया जारा है जिससे कि मैं दबाव में आऊं और मैं अपना matter खतम करूं यही चीज तीन दिन तक मुझे डराया गया था कि अगर तुमने बोला यह तो बहुत बड़ी machinery है तुम्हें जूटा साबित कर देंगे सब कुछ होगा गलत videos आएंगी सब कुछ बोला गया था लेकिन मैं तब भी नहीं डरी और मैं आगे भी नहीं डरूंगी मैंने जो बोला है एक एक शब्द उस F.I.R. में बिल्कुल सच है और मैं बोल रही हूँ मेरा polygraph टेस्ट करा दीजे मेरा narco टेस्ट करा दीजे मेरा जो टेस्ट कराना है करवा लीजे मैं बिल्कुल सच बोल रही हूँ और मैं क्योंकि सच बोल रही हूँ मैं किसी से नहीं डरूंगी इन्हें ये लगता है कि ये हर इंसान सत्ता के सामने जुक जाएगा किसी को भी कुछ भी करवा दो, मार दो, पीट दो, उसका character assassinate करवा दो उसके परिवार को बुरी तरीके से torture करो क्योंकि सब में तो मेरा परिवार के बारे में सोची कि मेरे परिवार का क्या हाल हो रहा होगा लेकिन हम लोग थोड़ी अलग मिट्टी से बने हैं और मैं इतनी सस्ती नहीं हूँ मेरे साथ जो हुआ, वो बहुत गलत हुआ और मैं अंध तक लड़ूंगी और मुझे पता है इस लड़ाई में मैं अकेली हूँ मुझे पता है मेरा कोई साथ नहीं देगा मुझे पता है कि ये लड़ाई मुझे अकेली ही लड़नी पड़ेगी क्योंकि मैंने सारे सर्वाइवर्स को देखा है उनको अकेले लड़ते वे देखा है उनको वो हर दिन, हर पल, वो दुख और एक desperation, एक helplessness मैंने उनके अंदर देखी है, but it's okay, इन्हें लगा था कि इस तरीके से मार पीट कर एक fighter को ये victim बना देंगे, लेकिन मैं बताना चाहती हूँ कि मैं fighter हूँ, fighter थी और fighter रहूंगी, अकेले लड़ूंगी, किसी की जरूरत न है, मुझे मैं अकेले लड़ूंगी, लेकिन मैं जरूर लड़ूंगी, आप सत्ता के बारे में बात कर रही थी, कुछ लीक्स आई हैं, from sources in Aamadmi Party, कि शायद हो सकता है कि आपको कहा गया हो कि राजसभा की seat आपको, you have to give it up, क्योंकि कि किसी और, किसी एक खास वकील के लिए वो seat चाहिए, was that an issue? उन में से मैं एक थी, तो मैं तब से काम करती आ रहे हूं, जमीन पे काम करती आ रहे हूं, 2006 से लेके, 2012 तक मैंने सारे operations run करे हैं, I was absolutely the most important part of those three or four people. Did you not see any signs of this, जब प्रशान भूशन, शांती भूशन के साथ वाइलन सुआ, जब और भी किसे थे थे वन इत विए, अगिशन पूलिए हैं, जब आपको ड़ा था कि कुछ लोग बहुत ज्यादा पाफुल हो गए हैं, कुछ लोग जरूरत से ज्यादा बुलीं कर रहे हैं पा तो में को MP SHIP की कोई लालसा नहीं है, ये मुझे प्यार से बोलते, तो मैं हर हाल में रिजाइन कर देती, मुझे कोई समस्या नहीं है, मुझे नहीं लगता कि कोई पद में मैं बंधी हूँ, मेरे को लगता है कि मैंने बहुत काम किया है, और मैं काम बिना पद के भी कर सकती लेकिन जिस तरीके से इन्होंने मुझे मारा और पीटा है, अब चाहे दुनिया की कोई शक्ती लग जाए, मैं किसी भी हाल में resign नी करूंगी, मुझे पता चल रहा है, मुझे बताया जा रहा है कि इसी वजे से मुझे character assassination करा जा रहा है, victim shaming करी जा रही है, मैं बिल्कुल resign न the parliament right now, and I will work very hard, मैं बहुत शिदद से महनत करूंगी, और मैं एक ideal parliamentarian कैसी होती है, मैं वो बनके दिखाऊंगी. On the question of, did you see signs of it happening? See, I have been there since 2006. जब हम 2006 में साथ में सब काम करते थे, तो एक बहुत अलग तरीके का environment था, एक बहुत जोश था, ground पे काम करते थे, हम लोगों के बीच में रहते थे, मैंने बताया, मैं साथ साल जुग्यों में रही हूं, और हम सब इस तरीके से काम करते थे, लेकिन जब power आती है, और सत्त आती है, तो मुझे लगता है उसके साथ बहुत सारी चीज़ें आती है, और सबसे बड़ी जो चीज़ आती है, उसको कहते हैं एहंकार, तो धीरे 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 जब एहंकार आपके सर पे सवार हो जाता है, तब आपको शायद ये नहीं दिखता कि क्या सच है, क्या यह साइन्स हम लोगों ने देखे हैं और ओवर दे इयर्स देखे हैं पर मैंने कभी यह नहीं सोचा था कि एक लड़की जिसने कभी इनका तो छोड़ दीजे किसी का भी बुरा नहीं करा जो कभी जूट बोलती ही नहीं है मेरे लिए यह बात सब जानते हैं और अगर मुझे क कभी मतलब मैं कभी कुछ गलत नहीं करती ऐसी लड़की जिसको यह सब जानते हैं उसके साथ पहले तो उसको पीटा जाएगा और उसके बाद उसको पूरी तरीके से character assassination करके isolate करवा दिया जाएगा यह मैंने कभी नहीं सोचा था आप जब एहंकार की बात करते हैं यह किस में आ रहा था सब में जो office bearers है किया कुछ लोगों में मुझे तो लगता है कि सब में ही एहंकार बहुत बढ़ गया है बट मैं यह मानती हूँ कि everything begins from the top so I think that हमें बहुत सादा rethink करने की ज़रूरत है और हमें जमीन पे ground पे लोगों के साथ रहने की ज़रूरत है जो हम पहले करते थे मैं यह मानती हूँ कि जैसे ही आप लोगों के बीच में रहते हैं और लोगों के साथ काम करते हैं तो उससे जो आपको एक energy मिलती है उससे जो आपको inputs मिलते है उससे जो आपकी soul की cleansing होती है वो किसी चीज से नहीं हो सकती ह तो यही कहूंगे कि अभी भी वक्त है और बहुत सारी चीजें करी जा सकती है अभी भी समला जा सकता है क्योंकि अगर देश में एक क्रांती लानी है तो पहले अपने अंदर वो क्रांती लानी पड़ेगी और पहले अपने घर में अपने पार्टी में वो सारी क्रांती को हमे implement करना पड़ेगा. आपने एहंकार की बात की, आपने betrayal की बात की, right? The creeping sense of entitlement जो R.E.A. Party में और दूसरा betrayal, जैसे सब ने betray किया आपको. Do you feel that अब जो है, whether it is Mr. Sisodia, Mr. Jain जो अब जेल में है, सब उनको भूल चुके हैं, betrayal वहां से शुरू हुई, betrayal आप तक पहुंची अब? जी, मैं तो इस वक्त बहुत ही जादा betrayed महसूस कर रही हूँ. एक एकर के सब? मैं बहुत betrayed हूँ. मैं सबसे, मैं, मैं इस वक्त जो महसूस कर रही हूँ, मैं बस यही चाहूंगी कि भगवान ना करे, कभी कोई ऐसा महसूस करे, क्योंकि मेरा सब खताम हो गया, मेरा सब कुछ लुट गया, और मैं जहां मैंने इतनी महनत करी, इतना काम किया, जहां पे मैं लोगों के साथ उटती थी, बैठती थी, आज वही लोग मेरे परिवार तक पहुँच गए, आज उन्हाने क्या नहीं करा मेरे को डराने के लिए और धमकाने के लिए, मेरा चीरहरन तो मेरा उस घर में हुआ, और चरित्रहरन मेरा रोज चलाया जा रहा है, तो मुझे समझ नहीं आ रहा कि ये कैसे हो गया, और क्यों हुआ, और इतनी बुरी तरीके से आप किसी को मतला त्रीट करोगे, तो मैं, I feel very betrayed, I feel very let down, I feel Arvind Kejival says that Swati ji, that there are two versions of what happened on May 13th, कहते हैं कि Police Investigation free and fair होना चाहिए, तो इसमें there are two versions की बात कह रहे हैं वो, एक आपका version है और दूसरा किसका version है? उन्होंने तो out of court, trial कर दिया, और मुझे तो दोशी मानी लिया, भई जब पूरी की पूरी पार्टी, रोज मुझे दोशी करार करने में लगी पड़ी है, तो वो ये कैसे कह सकते हैं कि free and fair investigation हो, मैंने तो सिर्फ एक call करी और मैंने एक complaint करी, उसके बाद तो इतने दिन से मैं चुपी बैठी हूँ, क्योंकि मैं चाहती थी कि free and fair investigation हो, पर आज free and fair investigation कैसे होगा? क्योंकि हर दिन कभी कोई doctor video डालते हैं, कभी कोई CCTV footage जो कि doctor है, वो डालते हैं, कभी कहते हैं BJP का agent है, कभी character assassinate करते हैं, कभी धमकाते हैं, तो कैसे free and fair investigation होगा? तो अगर वो really में चाहते हैं, और चाहते थे कि free and fair investigation हो, तो मैं तो बस यही चानना चाहती हूँ, फिर ये पूरी army of netas and trolls, मेरे पर क्यों छोड़े गए? भाई, एक case हुआ, उसके उपर मैंने complaint file करी, complaint के उपर free and fair investigation तो होने तो, आपने तो पूरी के पूरी आर्मी जोग द with many victims and as you always know, that victims always wonder, that the victims are the ones that are not with us. जाहे परिवार की महिला हैं, या वर्क प्लेस में जब violence होता है, तो वर्क प्लेस में जो महिला हैं, you always feel that a woman should stand by a woman. Do you feel that Sunita ji hoon, या फिर आतिशी ji hoon, इन दोनों के तरफ से आपके खिलाफ, या आपके support में अगर वो नहीं कहीं, तो do you feel betrayed by them? जी मैं तो बस इतना कह सकते हूँ कि आज मेरे साथ हुआ है, कल पतानी किसके साथ होगा, बहुत हिम्मत चाहिए, इतने powerful लोगों के खिलाफ लड़ने के लिए, मैंने आज वो हिम्मत दिखाई है, पठाँ ये जरूर है कि मैं पूरी तरीके से अकेली हूँ, मुझे बहुत दुख होता है, जब मैं महिला मंतरी को देखती हूँ, टीवी पे ये बोलते हुए, कि इसके तो कपड़े नहीं फटे, इसके तो सर नहीं फूटा, ये तो जूटी है, ये तो बीजेपी की एजेंट है, तो में मेरा दिल भहुत टूटता है, क्योंकि मैं ये मानती हूँ, क हर महिला को महिला के साथ खड़ा होना चाहिए, अगर मैं एक बात चिला चिला के, रो रो के, गिड़ गिड़ा के कह रहीं, तो उसमें मेरा क्या फाइदा होगा, मैं किसके इशारे पे करूँगी, और मैं क्यों करूँगी, इससे मुझे क्या मिलेगा, मेरा करियर खतम हो ग वो अगर मेरे साथ नहीं खड़ी हो रही और वो क्या क्या बोल रही है उससे मेरे को बहुत दुख्र होता है क्योंकि मैं तो सबसे सारी महिला हैं जो पॉलिटिक्स में हैं मैं उनको यही बोलना चाहती हूँ अगर आज हम चुप रहे और हमारे साथ कुछ गलत हो रहा है तो यह बार बार होगा यह और लोगों के साथ भी होगा हमारी अगली पीड़ी के साथ भी यही होगा तो आज अगर हम लड़ेंगे हमारे साथ कुछ गलत होता है तब ही जाके तो सुधार होगा तो मैं उस सुधार के प्रती काम कर रही हूँ और मैं यह बानती हूँ कि साथ देना चाहिए, उनका दर्द समझना चाहिए, क्योंकि कोई भी महिला और स्पेशली मैं, जिसका इतना करियर रहा है, और जिसने इतनी महिलाओं की मदद करी है, वो क्यों जूट बोलेगी? आमादमी पार्टी जब आई थी, तो, जो दल-दल की चड जिसको कहते हैं दूसरी पार्टियों में है, उसको साफ करने के लिए, इस वार्टी अब, आफ्टर आफ्ल थी इंसिदेंस विच अव तेकन पलेस, दियू फेल की भटक गई है आमादमी पार्टी? Like I said, right now I'm very disappointed, ये पार्टी किसी तीन या चार लोगों की जागीर नहीं है, ये पार्टी मेरे भी खून और पसीने से बनी है, और ये मेरी भी पार्टी है, और मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगी, कि इस पार्टी को ठीक करा जा सके, और इस पार्टी की जिस तरीके के, ज को दबाया जाए, मुझे नहीं लगता कि this is a good culture in any party, अगर कोई case है, और अगर उसके so-called दो version है, तो उन दो versions को, पुलिस को तो investigate करने दो, आपने तो court के बाहर ही खुदी बस वो कर दिया कि नहीं, होई नहीं सकता, तो ये ठीक नहीं है, तो मैं ये मानती हूँ कि मेरी party है, और मैं पूरी कोशिश करूँगी कि इस party को सुधारा जा सकते। और मुझे पूरी तरीके से isolate कर दिया गया, इतनी victim shaming करी है, कि उसके कोई हद नहीं है, तो कैसे किसी में हमात आएगी, आपने तो मेरे को इस तरीके से करके एक example बनाया है, कि अगर कोई आवाज उठाएगा, तो स्वाती जैसा हाल कर दिया जाएगा, वो भी स्वाती का, जिसने 2006 से काम किया, हर समय साथ रही, कभी कुछ गलत नहीं करा, हमेशा सही के लिए खड़ी रही, उस लड़की का आज उस fighter को, इन्होंने आज victim बना के शोड़ दिया, तो कैसे कोई आवाज उठाएगा? Swati ji, जिस तरह it's possible, आप कह रहे हैं कि विभव सब कुछ जानते हैं, राजदार हैं, you have also been with the party शुरुआत से, आप भी जानती होंगी इनके कही राज, तो अगर विभव को प्रोटेट कर रहे थे, तो क्या आपको अपने करीब नहीं रखते, you keep your enemies near you and you keep your friends near you, तो क्या अगर अरविन केजिवाल is a smart politician, would he not have tried to keep you near the party and not let you fight, क्योंकि आप भी जानती हैं उस party के राज, चाहे financial irregularities का जो आरोप है उन पे, आप भी तो जानती होंगी उस सब के बारे में पहली बात तो मैं इस तरीके के कामों में ना तो involved होती और ना ही मैं इस तरीके के कोई राज जानती हूं, number one, number two ये है कि उन्हा ने क्यों करा, बिभव ने क्या करा, उन्हा ने क्या करा, this is a matter of investigation and let the investigation take its own course, all I can say is कि मेरे को नहीं पता है कि क्या financial dhandli है क्योंकि मैं किसी भी financial dhandli में कभी involved ही नहीं हुई, तो जब मैं involved ही नहीं हूँ, तो मुझे उस तरीके के राज कैसे पता चलेंगे, राकफ चडड़ा is back, did he contact you, क्या उन्होंने बात की आप से, मुझसे party में संजे सिंग जी ने बात करिये, क्योंकि मुझे ऐसा समझ में आ रहा है कि संजे रहा है कि तीन लोग हैं, जिनके राजसभा सीट्स रिजाइन करने को रिक्वेस्ट या आदेश दिये गए हैं, एक आप हैं, एक राघव हैं, और एक हरबजन जी हैं, is it true that this is, that all three of you have been asked to give up your राजसभा सीट्स? मैं अपना बता सकती हूँ, मेरे से तो ऐसी कोई भी बात नहीं हुई, और जैसे मैंने बताया था कि अगर मुझे से प्यार से बोलते तो मैं तो जान दे देती, राजसभा सीट तो बहुत चोटी बात है Finally, I'd like to ask you this, जो आपने कहा था about women, you know, getting into leadership positions, जिस तरह आपके साथ जो हुआ है, क्या इसके बाद, would you advise women to come into politics at all? आज इस देश की संसद में 14% महिलाएं, और स्टेट के जो legislatures हैं, उनमें उससे भी जादा कम महिलाएं, तो ये सब कुछ होता ही इसलिए है, क्योंकि महिलाएं politics में बढ़ चड़के हिस्सा नहीं लेती है, मैं सबसे अपील करूँगी, सभी महिलाओं से अपील करूँगी, जब तक हम 50% संसद में और legislatures में नहीं होंगी, तब तक मुझे नहीं लगता ये देश आगे बढ़ सकता है, और तब तक इसी तरीके से यही होगा महिलाओं के साथ, तो मेरी सबसे अपील है, बढ़ चड़के politics में हिस्सा लीजिए, मेरी ये भी अपील है, कि आगे बढ़ क्यों है, हम कुछ बदलाव चाहते हैं, तभी तो हम हिस्सा बनते हैं, नहीं तो एक इनसान, आम इनसान, अपने घर पे या अपने एक नॉर्मल जो बाकी लोग काम करते हैं, उसमें रह सकती है, वो इतना संघर्श करके, एक political party का हिस्सा सिर्फ एक बड़े बढ़ जबाया जाएगा कि चुपो जाओ, चुपो जाओ, नहीं तो तुम्हें खतम कर दिया जाएगा, तो तेश कैसे आगे बढ़ेगा, तो मेरी तो सारी महिलाओं से यही अपील है, अगर किसी महिला के साथ कुछ गलात हो रहा है, आप उसकी बात सुनें, उसके साथ खड़े ह और दूसरा, ज्यादा से ज्यादा आप पॉलिटिक्स में पार्टिसेपेट कीजिए, आज हम जो बदलाव करेंगे, वो नीव होगा आगे हमारे आने वाली पीड़ी की महिलाओं के लिए, वो बच्चीयों के लिए, उनके लिए हमें लड़ना है और आज हमें बदलाव कर आपके साथ खड़ा होना चाती है, they want to support you, but you will probably hesitate कि अगर कोई BJP से है तो नहीं करूंगी मैं क्योंकि I'll be called a BJP agent, या फिर कोई Congress से हो तो no, I'll be called a Congress agent, तो that might make you hesitate in taking steps to take their support, ऐसे है क्योंकि LG ने भी कहा है that he wants to help or he supports you, तो are you hesitant in taking people's help? ऐसा कुछ नहीं है, मैं कोई hesitation नहीं है मेरे अंदर, बट हाँ ये ज़रूर है कि इस वक्त मैं जो बस एक ही feeling बहुत जादा feel कर रही हूं, मैं मैं बहुत strong हूं और मैंने बहुत बड़ी-बड़ी लड़ाईयां जिन्दगी में लड़ी हैं और मैं कभी डरी नहीं किसी से, लेकिन पहली बार जिन्दगी में मैं अंदर तक तूट गई हूं, मतलब जिस लेवल की anxiety मुझे हो रही है, मेरे को मैं बहुत survivor से मिलती थी, वो हमेशा बताते थे तो मेरे को बात समझ नहीं आती थी, I am feeling very anxious, मैं बहुत anxiety है मुझे, मुझे इस वक्त डर लग रहा है, मुझ मुझे ऐसे अंदर से लग रहा है कि मैं अंदर से तूट गई हूं, कि मेरा सब कुछ खताम हो गया, और मैं बहुत ही जादा victimized हूं, तो इस वक्त, frankly, मैं ये नहीं सोच पारी, कि कौन मेरी मदद कर रहा है, कौन नहीं कर रहा, मुझे बस जो दिख रहा है, वो बस ये किया, जिनकी साथ मैंने हमेशा दिया, जिनके लिए मैंने मैं जान दे सकती थी, उन लोगो ने आज मेरे साथ क्या किया, तो unfortunately, right now, I am in that circle, which every victim probably goes through, where I am feeling very victimized, and all my thoughts, unfortunately, are right now around that. You keep reliving that incident of May 13th? Every day at 6 a.m. dot, I wake up, and I wake up with a very, very, very horrible feeling in my stomach, I am feeling anxiety almost the entire day, मेरा पूरा परिवार तहस नहस हो रखा है, मेरी मा है, और उन्होंने मुझे बहुत मुझे बढ़ा करा है, मेरे घर मेरी बहन है, हम दोन हैं बस, और वो single parent रही है, और उन्होंने बहुत बहुत कुछ देखकर, और हमारे पस कोई संसादन नहीं है, उन्होंने अकेले मुझ को बढ़ा करा है मैं अपने परिवार में अपनी मासी के भी बहुत करीब हूँ वो भी मेरी मा जैसी है आज उनके अगर आप हाल देख लें तो उनको देख देख के मुझे और मतलब कहीं न कहीं मैं बार-बार और कमजोर होती हूँ वो रो रही हैं लेकिन वो रोते हूँ हुए भी बार-बार मुझे यही कह रही है कि हम लड़ेंगे they are also very strong, I am also very strong बट जब इतनी बड़ी घटना आपके साथ हो जाती है तो कही ना कहीं आपका पूरा strength खिच जाती है but like I said, they tried their level best to make a victim out of me they have tried their level best to completely finish me but I won't allow that to happen I have the support of my family and मुझे पता है कि मैं सच बोल रही हूँ तो क्योंकि मैं सच बोल रही हूँ मेरे को पूरा विश्वास है कि बगवान मेरे साथ है और आगे भी मेरा साथ देगा जब मैंने यह स्टेप लिया तो मैंने यह नहीं सोचा कि मेरे करियर का क्या होगा मैं कहां जाओंगी मेरे तो कोई साथ नहीं देगा कौन मेरा साथ देगा कौन नहीं देगा मैंने यह सब नहीं सोचा और मैं यह बिलकुल नहीं सोचूंगी और मैं सारी महिलाओं को यह ही कहना चाहती हूँ अगर किसी ने आपको पीटा है तो उसके खिलाफ आपको action लेना ही चाहिए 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 उसके बाद जो आपके साथ हो वो देखा जाएगा क्योंकि अगर आज आप चुपो गई तो उसकी हिम्मत इतनी बढ़ जाएगी कि वो आगे चलके पता नहीं किसी कर सकता ऐसे हिम्मत नहीं होगी किसी एम के रेजिदेंस में वो मार पिटाई करें Do you want more people to be arrested? What do you want right now? I just want a proper investigation in the matter मैंने बिलकुल सच बताया कि मेरे साथ क्या हुआ और कहा हुआ और उस घर में कौन थे तो ये सारी बाते मैंने बताई है मैं चाहती हूँ proper investigation हो ना मैं किसी को clean chat दे रही ना मैं ये कह रही कि इन्होंने करवाया क्योंकि मैं कौन होती हूँ बोलने वाली भाई मैं वहाँ थी मुझे बुरी तरीके से पीटा गया मैं चीक चला रही थी मेरा कोई साथ नहीं दिया गया कोई मुझे बचाने नहीं आया और उसके बाद भी मेरे पे attack पे attack पे attack कराये जा रहे है तो ये सब कुछ है ये मेरे को लगता है सब देख रहे हैं मैं भी देख रहे हूँ आप तो दिल्ली पुलिस प्रॉपरली जांच करके बताईगी कि क्या हुआ सकता है जो आप मेरे साथ कर रहे है लेकिन सच तो सची रहेगा वो CCTV फुटेज कहां है वो डॉक्टर्ड वीडियो जो रिलीस करी गई उसकी पूरी वीडियो कहां है वो जैसे ही सामने आएगा तो सच पूरा हो जाएगा वहां पे और भी लोग थे वो क्या कह रहे है वो भी तो देखना पड़ेगा और जो ये दिखाया जा रहा है कि देखिये ये तो इसको ये अप शब्द बोल रही है तो security वाले ये तो बताएंगे न कि मैं पहले गई उसके बाद बिभाव गया उसके बाद कितनी देर के बाद security को अंदर बुलाया गया तो वो जो वीडियो है वो तो पूरे मैं वहां पे एक सवा घंटे देड़ घंटे थी उसका तो एक मिनट भी नही दिखाया तो वाइड ये थिंक anybody would do this मतलब आपके पास था क्या जो आप पे इतना violence किया जाए like maybe do you have power do you have knowledge do you have information जो आप से निकालना जाते है क्या क्यों पीटा गया आपको so now because Delhi Police को मैंने complaint दिये and they are investigating the matter so I will cooperate with the Delhi Police and जो भी मैंने मुझे लगा वो सब कुछ मैं Delhi Police को बता रही हूं and Delhi Police को investigate करने दिशे on the motives on the motives right thank you so much Swati ji for spending time with us and explaining as to what happened and I hope you have the strength to deal with this mental trauma that you're going through right now yeah thank you ma'am thank you so much